Hello my dear students, बेटा आपका एग्ज़ाम बस आने ही वाला है, एक ही दिन का समय रह गया। तो एग्ज़ाम से पिछले दिन बच्चे किन किन सिचुएशन से गुजरते हैं और इतना बड़े एग्ज़ाम की तैयारी आपको कैसे करनी है, लास्ट डे आपका कैसे होना चाहिए, I will throw some light on it. आप ये वीडियो खुद भी देख सकते हैं, खुद के लिए भी कर सकते हैं और अपने फ्रेंड्स को जो एग्ज़ाम देने वाले हैं उनके साथ भी ये शेयर कर सकते हैं। आप सबके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगा। नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल बेटा, जो चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ शायद ही आपको कोई वो चीज़ बताए। एग्ज़ाम से पिछले दिन, पिछला दिन जो लास्ट डे है बेटा, सबसे ज़रूरी चीज़ है खाना। पूरी पूरी कोशिश करिएगा कि बिल्कुल हल्का डाइट लें, कोशिश करिए लिक्विड डाइट ज़्यादा ज़्यादा लें, फ्रूट्स पे रहें, वेजिटेबल्स पे रहें, कुछ भी बहुत ज़्यादा तला भुना नहीं खाना है, जैसे घी हो गया, बटर हो गया, नॉन वेज तो बिल्कुल भी नहीं खाना है लास्ट डे, पिछले दिन। कुछ भी हैवी ना खाएं, बहुत हल्का रहिए, हल्का खाइए। अगर this body is machine, if you put right kind of fuel in it, it will work at its optimum. और scientifically it has been proved कि जब हमारा पेट, मतलब जब हमारा पेट थोड़ा सा खाली रहता है तो हमारा दिमाग बहुत अच्छे से चलता है। ये चीज़ ध्यान रखिएगा आप लोग। तो पिछले दिन खाने पे भी स्पेशली ध्यान दीजिएगा। पहली चीज़ तो ये हो गई। सेकेंडली सोना, बेटा सोना बहुत ज़रूरी है। कुछ बच्चे क्या करते हैं, ट्वेल्थ क्लास से ही देखते आ रहे हैं, आप भी देख रहे होंगे, कई बच्चे पूरी पूरी रात जगेंगे और सुबह जाके एग्जाम, एग्ज़ाम में जाके बैठ जाएंगे। देखो बेटा, ये वाला एटीट्यूड ठीक नहीं है। एक तो वो कभी अगर काम कर, इस एटीट्यूड ने या इस तरह की तैयारी ने आप, आपका काम कर दिया, आपको सफलता दे दी है, वो सिर्फ इसलिए क्योंकि syllabus was limited, books were limited, concepts were limited, but यहाँ तो कुछ पता ही नहीं है ना कहाँ से क्या आएगा। तो आपके लिए ये रिसर्च बेस्ड पेपर होने वाला है। बहुत ज़रूरी है कि आप अच्छे से सोएं, अच्छे से सोएं, अच्छे से खाएं और दिमाग चलने दें। अगर आप ठीक से नहीं सोएंगे तो आपका दिमाग ठीक से नहीं चलेगा। सोना बहुत ज़रूरी है। अगर कोई किसी का सेंटर बहुत ज़्यादा दूर है घर से तो ऑब्वियस सी बात है पिछले दिन पहुंचेगा, लेकिन फिर भी सोना तो पड़ेगा बेटा आपको। तो जग के तुरंत एग्ज़ाम दे आए वो ठीक बात नहीं है। नेक्स्ट थिंग, बच्चों में एक बहुत बड़ी चीज़ देख रहे हैं हम, और वो ये है कि एग्ज़ाम से पिछले दिन कैसे कैसे रिवाइज़ करेंगे, सब कुछ इतना सारा रख लेंगे बच्चे अपने पास, पढ़ते जाएंगे पढ़ते जाएंगे। देखो बेटा, this body is memory. Yes, एक एग्जाम्पल देता हूँ आपको। आपकी दादी की दादी, परदादी और उनकी भी दादी बेटा कैसी दिखती होंगी? आप कहेंगे सर हमें कैसे पता? तो बेटा हमें नहीं पता, या हमारे दादा के दादा के दादा कैसे दिखते होंगे हमें नहीं पता, बट कैन यू बिलीव उनका नोज़ आपके फेस पे बैठा हुआ है। एम आई राइट? आपने देखा होगा इसकी शक्ल उससे मिलती है, उसकी शक्ल इससे मिलती, देखा होगा अपने परिवारों में। दिस बॉडी इज मेमोरी, इतनी बड़ी बात बोल रहा हूँ मैं आप लोगों को। जिसने कभी भी कुछ भी ध्यान से पढ़ा है कुछ नहीं भूलेगा। अपने दिमाग को जिसने शांत कर लिया कुछ नहीं भूलता बेटा, कोई ज़रूरत नहीं है रिवीजन करने की। वेट, इसको नेगेटिव ना लें।
पिछले दिन एग्ज़ाम के कम से कम पढ़ें, सही कह रहा हूँ मैं, कम से कम पढ़ें, बहुत ज़्यादा कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, जितना पढ़ना था हो गया, कुछ नहीं भूलोगे, मैं विश्वास दिला रहा हूँ आप लोगों को, कुछ नहीं भूलेंगे। हमारे दिमाग का वहम है भूल जाएंगे भूल जाएंगे रिवीजन करना, नहीं, कुछ नहीं भूलता इंसान, ध्यान रखिएगा ये चीज़। Next thing and probably the last thing, question paper attempt करते वक्त कैसे काम करना है, मैं दो चार बहुत अच्छी बातें बता रहा हूँ आप लोगों को। देखो बेटा, टेस्ट सीरीज़ के माध्यम से भी और अदरवाइज़ भी, अगर आप पी वाई क्यू क्वेश्चंस करते हैं उसमें भी आपने देखा होगा पाँच से लेकर के आठ question, five to eight question हमेशा ऐसे होते हैं जो हर बच्चे से किसी भी टाइम हो सकते हैं। उसके लिए कोई सिलेबस की ज़रूरत ज़रूरत नहीं है, सिर्फ सिंपल लॉजिक की ज़रूरत है। पहले तो वो पाँच सात आठ क्वेश्चन आपसे होने चाहिए। अच्छा, पूरा क्वेश्चन पेपर हर बच्चा, चाहे मैथ्स का बच्चा हो, स्टैट्स का बच्चा हो, जिसका बच्चा हो, दो भागों में डिवाइड कर सकता है। एक होने वाले क्वेश्चन जो सबसे होने वाले हैं, दूसरा ना होने वाले क्वेश्चन जो दुनिया में बहुत कम लोगों से होंगे। तो बेटा जो होने वाले क्वेश्चन हैं, जो मैक्सिमम बच्चों से होने वाले क्वेश्चन हैं, अगर वो क्वेश्चन आपसे नहीं हो रहे हैं तो फिर बहुत खतरा है। मतलब क्वेश्चन पेपर में सिक्सटी क्वेश्चन अगर हैं तो उसमें से फटाफट से सिलेक्ट कीजिए कि भाई ये क्वेश्चन ईजी है, ये हो जाना चाहिए, ये क्वेश्चन ईजी है, हो जाना चाहिए। तो ऐसे करके अगर आप ट्रैवल कर जाएंगे पूरे क्वेश्चन पेपर में दो तीन बार, आपका काम हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, होने वाला क्वेश्चन अगर आपसे हो रहा है तो बहुत बढ़िया, अगर होने सबसे होने वाला क्वेश्चन, मैक्सिमम लोगों लोगों से होने वाला क्वेश्चन आपसे नहीं हो रहा है तो बहुत गड़बड़ बात है। हाँ, ऐसा क्वेश्चन बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट, सच में बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है, मैक्सिमम लोगों से नहीं होगा, वो आपसे नहीं हो रहा है तो चल जाएगा। Are you getting my point? ये ये सब चीज़ें ध्यान रखिए। अच्छा जी, और उसके भी पहले बेटा आजकल आईआईटी का ज़ोर बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, तो एक जो एटीट्यूड रहता है बच्चों का, और कुछ टीचर्स भी हैं इसमें कि क्वेश्चन पेपर जाके तोड़ फोड़ के आ जाओ, ये बहुत गलत एटीट्यूड है। ये तोड़ना फोड़ना कुछ नहीं, क्वेश्चन पेपर आपके सामने आता है, उसको प्रणाम कीजिए, ध्यान रखिएगा, प्रणाम करना है क्वेश्चन को, डिवोटी की तरह काम करना है भाई। ईश्वर कुछ दे ना दे, यू आर डिवोटी. अगर आप ये सोच के डिवोशन करेंगे कि भगवान हमें ये देगा, ईश्वर हमें ये देगा, हमारी ये मनोकामना पूरी हो जाएगी, ऐसे नहीं, ये दिस इज नॉट डिवोशन, ये तो मजदूरी है। मजदूरी चाहिए आपको, समझ रहे हैं? Please be a devotee, true devotee, ध्यान रखिएगा इसका। तो ये तोड़ने फोड़ने का एटीट्यूड नहीं, सोबर होके, सिंपल होके, सिंपलिस्टिक वे में बच्चे जैसे लॉजिकल माइंड के साथ क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट कीजिए, काम हो जाएगा आप लोगों का, ठीक है। तो इसी के साथ आप सभी लोगों के लिए आने वाले भविष्य के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपको सफलता प्रदान करे, बुद्धि प्रदान करे, बल प्रदान प्रदान करे, अच्छे डिसीजंस ले सकें आप, क्लैरिटी दे, clarity without without confusion will win always. ठीक है बेटा, चलिए, thank you very much, all the best, thank you.